हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे Soil Science का Introduction. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सॉइल, मृदा, इसे लैटिन वर्ड सोलम से लिया गया है, जिसका मतलब होता है फ्लोर, भूमि। डेफिनेशन ऑफ सॉइल, मृदा की परिभाषा। Soil is a natural dynamic body formed by weathering of rocks and minerals as well as decomposition of organic substances in which plant grow. Soil एक नेचुरल डायनेमिक बॉडी है, मतलब प्राकृतिक गतिशील बॉडी है, जो कि रॉक्स और मिनरल्स, चट्टानों और खनिजों के वेदरिंग से, अपक्षय से और साथ ही साथ ऑर्गेनिक सब्सटेंस, कार्बनिक पदार्थ के अपघटन, डिकम्पोजिशन से बनता है, जिसमें प्लांट जो पौधा होता है वो बढ़ता है या ग्रो करता है। सॉइल, मृदा के अंतर्गत हम दो चीज़ देखते हैं। पहला है edaphology, study of properties of soil in relation to higher plant. जब हम हायर प्लांट्स या क्रॉप को सॉइल प्रॉपर्टीज़ के साथ रिलेट करके पढ़ते हैं तो उसे इडेफोलॉजी बोलते हैं। मतलब कि हायर प्लांट्स या फिर क्रॉप, फसल के संबंध में मिट्टी के गुण का अध्ययन करना ही इडेफोलॉजी कहलाता है। दूसरा है pedology, study of soil origin, classification and description. मतलब कि जब हम मृदा की उत्पत्ति, उसका वर्गीकरण, उसका विवरण के बारे में अध्ययन करते हैं तो उसे पेडोलॉजी बोलते हैं। अब देखते हैं कंपोजिशन ऑफ सॉइल, मृदा की रचना। तो मृदा जो है 50% सॉलिड स्पेस और 50% पोर स्पेस से बना हुआ है। 50% सॉलिड स्पेस है मिनरल ऑर्गेनिक से मिलके बना होता है। मिनरल होता है 45% और ऑर्गेनिक 5%। वहीं 50% पोर स्पेस एयर और वाटर से मिलके बना होता है, जिसमें एयर 25% होता है और वाटर 25%। देखते हैं सॉइल जेनेसिस, मृदा उत्पत्ति। रॉक्स एंड मिनरल्स में वेदरिंग की प्रक्रिया होती है, जिसकी वजह से ये पेरेंट मटेरियल बनाते हैं। पेरेंट मटेरियल में सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर्स काम करते हैं, जिसकी वजह से सॉइल बनता है। अगर इसे हिंदी में समझें तो चट्टानें और खनिज में अपक्षय क्रिया होने के कारण ये टूट जाते हैं, जिसकी वजह से मूल पदार्थ की उत्पत्ति होती है। मूल पदार्थ में मिट्टी बनाने वाले कारक की प्रक्रिया होने के कारण मृदा की उत्पत्ति होती है। चलिए इसे एक एक करके अच्छे से समझते हैं। पहले देखते हैं रॉक्स, चट्टानें। रॉक्स, चट्टान। Study of rocks is called as petrology. चट्टानों का अध्ययन शैल विज्ञान कहलाता है। On the basis of origin rocks are of three types. उत्पत्ति के आधार पर चट्टानें तीन प्रकार के होते हैं। पहला है इग्नियस रॉक्स, आग्नेय चट्टान। दूसरा है सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टान। तीसरा है मेटामॉर्फिक रॉक्स, कायांतरित चट्टान।
पहले देखते हैं इग्नियस रॉक्स, आग्नेय चट्टान। ये मॉल्टेड मैग्मा के सॉलिडिफिकेशन से बनता है। मॉल्टेड मैग्मा क्या होता है? जो वॉल्केनो होता है उससे जो लावा निकलता है वो गर्म द्रव्य के रूप में बाहर निकलता है, जिसे मॉल्टेड मैग्मा बोलते हैं। इसी के सॉलिडिफिकेशन और जमाव से ही इग्नियस रॉक बनता है, आग्नेय चट्टान बनता है। अब इसका जमाव सरफेस पे हो रहा है या सरफेस के अंदर हो रहा है, इसके आधार पर इसे दो में डिवाइड किया गया है। पहला है वॉल्केनिक रॉक्स, दूसरा है प्लूटोनिक रॉक्स। जो वॉल्केनिक इग्नियस रॉक्स, वॉल्केनिक आग्नेय चट्टान होता है, उसमें जो लावा होता है वो लैंड सरफेस पे ही कूल होता है और सॉलिडिफाई हो जाता है। मतलब कि लावा भूमि की सतह पर ही तुरंत ठंडा होता है और वहीं जम जाता है। इसका एग्जाम्पल है बसाल्ट। वहीं दूसरी तरफ प्लूटोनिक इग्नियस रॉक्स, प्लूटोनिक आग्नेय चट्टान जो होता है उसका जो सॉलिडिफिकेशन होता है वो विद इन द सरफेस होता है, मतलब इसका जो जमाव होता है वो सतह के भीतर होता है। इसका उदाहरण है ग्रेनाइट एंड डायोराइट चट्टान। दूसरा है सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टान। जब इग्नियस रॉक्स, आग्नेय चट्टान छोटे छोटे सेडिमेंट्स तलछट में टूट जाते हैं तो यही ग्रेविटी या एयर या वाटर या विंड की मदद से दूसरी जगह में जाके लेयर्स के फॉर्म में डिपॉजिट हो जाते हैं, मतलब एक परत के रूप में जमा हो जाते हैं, जिसे हम सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टान बोलते हैं। सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टान के कुछ उदाहरण हैं जैसे कि limestone, sandstone, shale, dolomite, conglomerate, ये इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है मेटामॉर्फिक रॉक्स, कायांतरित चट्टान। इग्नियस रॉक्स या सेडिमेंट्री रॉक्स में जब इंटेंस हीट और हाई प्रेशर या दोनों जब एक्ट करेंगे तो उनका टेक्सचर और मिनरल कंपोजिशन चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से मेटामॉर्फिक रॉक्स का फॉर्मेशन होता है। इसे हिंदी में समझे तो आग्नेय चट्टान या फिर अवसादी चट्टान में अगर तीव्र गर्मी या अधिक दबाव पड़ने पर इनकी टेक्सचर और मिनरल कंपोजिशन मतलब बनावट और खनिज रचना में परिवर्तन हो जाता है, जिसकी वजह से मेटामॉर्फिक रॉक्स, कायांतरित चट्टान का निर्माण होता है। मेटामॉर्फिक रॉक्स, कायांतरित चट्टान के एग्जाम्पल्स उदाहरण हैं। पहला जेनेसिस, ये ग्रेनाइट से बना हुआ है। अब ग्रेनाइट क्या है? इग्नियस रॉक्स है। तो इसमें जब हीट और हाई प्रेशर एक्ट करा तो इससे क्या बना? जेनेसिस, जो कि एक मेटामॉर्फिक रॉक है। दूसरा है मार्बल, जो कि लाइमस्टोन से बना। लाइमस्टोन क्या है हमारा? सेडिमेंट्री रॉक्स। वही स्लेट किससे बनता है? शेल से। शेल भी क्या है? एक सेडिमेंट्री रॉक है। उससे क्या बनता है? Slate metamorphic rock. क्वार्ट्ज जो है वो मेटामॉर्फिक रॉक है, जो किससे बनता है? सैंडस्टोन से। सैंडस्टोन हमारा सेडिमेंट्री रॉक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे मेटामॉर्फिक रॉक्स के।
चट्टानों में, रॉक्स में सिलिका की मात्रा, सिलिका कंटेंट के आधार पर इन्हें तीन में बांटा गया है। एसिडिक रॉक्स, अम्लीय चट्टानें, इंटरमीडिएट रॉक्स, मध्यवर्ती चट्टानें, बेसिक रॉक्स, क्षारीय चट्टानें। तो जो एसिडिक रॉक्स, अम्लीय चट्टानें हैं, उनमें 65 से 75 परसेंट सिलिका की मात्रा, सिलिका कंटेंट पाया जाता है। वहीं इंटरमीडिएट रॉक्स, मध्यवर्ती चट्टानों में 55 से 65 परसेंट सिलिका कंटेंट, सिलिका की मात्रा पाई जाती है। वहीं बेसिक रॉक्स, क्षारीय चट्टानों में 45 से 55 परसेंट सिलिका कंटेंट, सिलिका की मात्रा पाई जाती है। ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा।